तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोगों के टेंथ क्लास के उर्दू का जो तीन सौ अति महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का भूचाल सीरीज चल रहा है ना, उसका पार्ट थ्री है, जिसमें हम लोग बीस नहीं बल्कि चालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे। ठीक है, पार्ट वन में मैं बीस कराई थी, बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, पार्ट टू में भी बीस कराई थी, लेकिन पार्ट थ्री में बीस नहीं चालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी, ताकि तीन सौ जो अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का भूचाल सीरीज चल रहा है ना, तो तीन सौ अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम लोग बहुत जल्द कंप्लीट कर पाएँ। ठीक है, आज की इस वीडियो में चालीस करेंगे। और मैं आप लोगों को बोली थी कि हर पार्ट की वीडियो में आप लोग को बीस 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 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा, लेकिन मैं सोची कि अब चालीस चालीस करा देती हूँ, तो पार्ट थ्री में आप लोग को चालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। इसी तरह पार्ट फोर में भी आप लोग चालीस, इस तरह करेंगे ना, तो हम लोग क्या करेंगे, बहुत ही जल्द तीन सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे। तो इसीलिए मैं सोची कि अब हर वीडियो में आप लोग को चालीस चालीस करा देती हूँ। ठीक, तो चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, और आप लोगों को तो मालूम ही होगा इन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में मैं जो ऑप्शन होता है वो हटा दी हूँ, डायरेक्ट सही ऑप्शन। चार ऑप्शन में जो तीन ऑप्शन रॉन्ग होता है, गलत होता है, उसको हटा दी हूँ, और जो सही ऑप्शन होता है ना उसको डाल दी हूँ। मतलब क्वेश्चन है फिर उसका सही ऑप्शन, सही आंसर है, फिर क्वेश्चन है फिर आंसर है, ये आप लोग को मालूम होगा। ठीक, तो चलिए हर एक क्वेश्चन को आप लोग को ध्यान से देखना है और समझ कर उसका आंसर याद करते चलना है। ठीक, तो चलिए, हाँ, तो यहाँ से आप लोग का सवाल स्टार्ट हो रहा है। और देखिए class tenth Urdu objective question का ये पार्ट थ्री है, जो कि भूचाल सीरीज चल रहा है। तो सवाल स्टार्ट हो रहा है आप लोगों का सवाल नंबर फोर्टी वन से। क्यों? क्योंकि पार्ट वन में हम लोग बीस किए थे, पार्ट टू में बीस किए थे, तो चालीस हो गया ना। अब ये पार्ट थ्री है तो इकतालीसवें सवाल से स्टार्ट हो रहा है। ठीक, तो इसीलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है कि कटी हुई शाख किसका अफसाना है। ये जो कटी हुई शाख नाम का अफसाना है, कहानी है, किसका लिखा हुआ कहानी है? तो देखिए जवाब में लिखा है कमर जहाँ। कमर जहाँ का लिखा हुआ अफसाना है कटी हुई शाख। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है कि कमर जहाँ का पहला अफसानवी मजमुआ का नाम क्या है। अफसानवी मजमुआ मतलब होता है कहानी का किताब। तो कमर जहाँ का पहला कहानी का किताब का क्या नाम है, यही आप लोगों को बताना है। तो इसका आंसर देखिए लिखा है जुनून वफ़ा। ठीक, ये क्वेश्चन वीवीआई है, याद कर लीजिएगा क्योंकि पूछा जा चुका है ये कितना बार। ठीक है, कमर जहाँ के पहले अफसानवी मजमू यानी कि कहानी का किताब का नाम है जुनून वफ़ा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है कि कमर जहाँ किस यूनिवर्सिटी में उस्ताद थी। तो कमर जहाँ जो है ना वो भागलपुर यूनिवर्सिटी में उस्ताद थी। ठीक, आगे बढ़ते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसको भी मतलब सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो सभी क्वेश्चन को आप लोगों को याद रखना है, सभी क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, चौवालीस नंबर सवाल है कि निगार अज़ीम का असल नाम क्या है। तो निगार अज़ीम का असल नाम मतलब रियल नेम है मलिका महर निगार। ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ जब मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ा रही थी। तो अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं ना तो सारा क्वेश्चन का आंसर आप लोग को खुद से याद होगा, क्योंकि ये हर एक चीज़ मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ और बता चुकी हूँ इंपॉर्टेंट समझते हुए, ठीक है। तो अगर आप लोग चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो जाकर पढ़ सकते हैं, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है क्लास टेंथ उर्दू सेशन दो हज़ार दो सेशन दो हज़ार बाईस तेईस के नाम से प्लेलिस्ट सेव है। तो अगर चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो वहाँ से जाकर आप लोग पढ़ सकते हैं, ठीक। चलिए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सवाल नंबर 45 है कि निगार अज़ीम का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है, यानी कि निगार अज़ीम का कौन सा कहानी, कौन सा अफसाना आप लोगों के बुक में दिया गया है, शामिल है। तो उसका नाम है आशियाना। आशियाना नाम का चैप्टर पढ़ना है ना, तो वही बता देना है आप लोगों को कि निगार अज़ीम का अफसाना है आशियाना, जो आप लोगों के निसाब में यानी कि आप लोगों के सिलेबस में शामिल है, ठीक, जो कि पढ़ना है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 46 है कि जुनून वफ़ा की इशाअत कब हुई। तो मतलब जुनून वफ़ा ये जो है किताब क्या है, किस चीज़ का किताब है, देखिए यहाँ पर ऑलरेडी बता चुकी हूँ, अफसानवी मजमू यानी कि कहानी का किताब है। जुनून वफ़ा क्या है, कहानी का किताब है। तो जुनून वफ़ा नाम का ये जो कहानी का किताब है इसकी इशाअत कब हुई है, मतलब ये कब प्रकाशित हुआ, यही आप लोगों को बताना है। तो जवाब में ऑलरेडी लिखा हुआ है कि उन्नीस सौ छियासठ में जुनून वफ़ा नाम के इस कहानी की किताब को प्रकाशित किया गया। और कौन से माहनामा से, कौन से मंथली मैगज़ीन से, तो उस मंथली मैगज़ीन का नाम था सुबह नो, ये भी याद रखना है, ठीक। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 है कि कमर जहाँ के एक अफसानवी मजमुआ का नाम बताएं। ठीक, यहाँ पर आप लोगों को कमर जहाँ के किसी एक अफसानवी मजमुआ कहानी की किताब का नाम बताना है। तो देखिए जवाब में एक लिख दिया गया है चारागर, ठीक। तो ज़रूर नहीं है कि ऑप्शन में चारागर ही रहे, अगर ऑप्शन में चारागर दिखाई दे तो आप लोग को चारागर टिक कर देना है, और ये ऑप्शन में रहता ही है, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक। जिस भी ऑप्शन में आप लोग को चारागर दिखाई दे उसको टिक कर देना है। अब हो सकता है कि चारागर ना रहे, कमर जहाँ के कोई दूसरा अफसानवी मजमुआ का नाम दे दे, तो कमर जहाँ के और भी अफसानवी मजमुआ जो है ना कमर जहाँ लिखी हैं तो उसको भी आप लोग को याद रखना है, जो कि मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ा रही थी तो बताई थी, ठीक। तो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 है कि निगार अज़ीम ने किस मजमून में एमए किया। उर्दू और फ़ारसी में निगार अज़ीम जो है ना वो एमए की थी, यहाँ तक कि ड्राइंग और पेंटिंग वगैरह में भी की थी, ठीक। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 49 कि कमर जहाँ ने अपनी तदरीसी कैरियर का आगाज़ कहाँ से किया, तो वो सुंदरवती महिला कॉलेज भागलपुर से की थी, ठीक है, अपनी तदरीसी कैरियर का आगाज़। तो जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को सुंदरवती महिला कॉलेज इतना तो नहीं देगा, सिर्फ भागलपुर देगा, ठीक, भागलपुर। तो जिस भी ऑप्शन में आप लोग को भागलपुर दिखाई दे उसको आप लोग को टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर 5050 कि निगार अज़ीम किस कॉलेज से पीएचडी की डिग्री हासिल की। तो निगार अज़ीम जो है ना वो जामिया मिल्लिया इस्लामिया कॉलेज से पीएचडी की डिग्री हासिल की थी। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 51 कि निगार अज़ीम का मजमुआ यानी कि किताब जो है ना गहन कब शाये हुआ, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ये भी वीवीआई है, ठीक है। देखिए जो जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ना वो आप लोगों को मैं बताते चल रही हूँ, ठीक है। निगार अज़मी, निगार अज़ीम का जो किताब है गहन वो उन्नीस सौ निन्यानवे में शाये हुआ, प्रकाशित हुआ, ये याद रखना है आप लोगों को। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 52 कि निगार अज़ीम का अफसाना कहानी आशियाना किस तरह का अफसाना है। जो आप लोगों को आशियाना नाम का चैप्टर पढ़ना है ना, कहानी निगार अज़ीम का लिखा हुआ कहानी आशियाना, ये किस तरह का कहानी है, किस तरह का अफसाना है, तो ये एक नफ्सियाती अफसाना यानी कि साइकोलॉजिकल कहानी है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ये यहाँ पर तो ऑप्शन नहीं है, जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को मतलब नफ्सियाती लिखा हुआ दिखाई दे उसको आप लोगों को टिक कर देना है, वही हो जाएगा आप लोगों का सही आंसर, ठीक। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 53 कि निगार अज़ीम के सफ़रनामा का क्या नाम है, तो गर्द आवारगी, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, वीवीआई है, ठीक। तो इसको भी याद कर लेना है इंपॉर्टेंट समझते हुए। बाकी सभी जो है ना जितना भी जितना भी ये इस वीडियो में मैं आप लोगों को जितना भी क्वेश्चन कराऊंगी ये सब तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन जिसको मैं वीवीआई करके बता दे रही हूँ ना उसको आप लोगों को बहुत ही जल्दी तुरंत याद कर लेना है। और जिसको मैं नहीं बता रही हूँ वो भी इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं है कि जिसको मैं वीवीआई नहीं बोल रही हूँ वो इंपॉर्टेंट नहीं है, वो भी है, बस जिसको मैं वीवीआई करके बता दे रही हूँ वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 54 है कि निगार अज़ीम के पहले अफसाना का नाम क्या है। निगार अज़ीम के पहले अफसाने यानी कि पहला कहानी का नाम क्या है, तो उसका नाम है अक्स, जो कि 1990 में प्रकाशित हुआ, ठीक। आगे बढ़ते हैं, ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है, तो ये एक संगीन मसला है, सीरियस मसला है। ये क्वेश्चन वीवीआई है, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो इसको वीवीआई समझते हुए याद अभी के अभी याद कर लेना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 56 कि क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस कब हुई थी, तो वो हुई थी 2007 में, और ये भी क्वेश्चन कितना बार पूछा गया है, तो इसको भी वीवीआई करके आप लोगों को याद कर लेना है। वीवीआई यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट समझते हुए आप लोगों को इस सवाल का जवाब याद कर लेना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर सत्तावन कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस में कितना इजाफा हुआ है, तो इकतीस प्रतिशत। <laughs> देखिए प्रतिशत पहले आ गया, इधर रहना चाहिए, इकतीस प्रतिशत कार्बन डाई CO2 gas में इजाफा हुआ है, बढ़ंती हुई है। आगे बढ़ते हैं, ज़मीन का दर्जा हरारत पिछले सौ बरस में कितना बढ़ गया है, तो ज़ीरो पॉइंट सात पाँच डिग्री सेंटीग्रेड। ऑप्शन में जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को ये दिखाई दे ज़ीरो पॉइंट सात पाँच डिग्री सेंटीग्रेड, तो उसको आप लोगों को टिक कर देना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 59 की मीथेन गैस में कितना इजाफा हुआ है, तो वो एक सौ उनचास परसेंट, एक सौ उनचास प्रतिशत का इजाफा यानी कि बढ़ंती हुई है मीथेन गैस में, जो कि सबसे बड़ा मतलब यही है मीथेन गैस ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाने का दर्जा, जो ज़मीन का दर्जा हरारत बढ़ता है ना उसका सबसे बड़ा जिम्मेदार आप बोल सकते हैं मीथेन गैस ही है, जो कि मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ा रही थी तो ऑलरेडी बता चुकी हूँ।
आगे बढ़ते हैं, बाल व ज्ञान, यहाँ पर गलती से बालू आगे ही लिखा गया है बट गलत टाइप हो गया यहाँ पर। यहाँ पर क्या रहना चाहिए, बाल व ज्ञान कांग्रेस 2007 हिंदुस्तान के किस शहर में मुनाक़द हुआ था? तो ये शहर दीमापुर में हुआ था और 2007 में नहीं बल्कि 2008 में हुआ था, ये याद रखना है। बाल व ज्ञान कांग्रेस जो है ना 2008 में हुआ था हिंदुस्तान के शहर दीमापुर में। ठीक, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 61, मीथेन गैस की पैदावार है धान के खेत। धान के खेत से जो है ना सबसे ज़्यादा मीथेन गैस जो है ना निकलता है। उसके साथ से जो गाय भैंस के गोबर होते हैं उससे भी ज़्यादातर मीथेन गैस निकलता है। तो ऑप्शन में अगर आप लोग को गाय भैंस के गोबर लिखा हुआ दिखाई दे उसको भी टिक कर दे, और अगर दिया रहे ऑप्शन में धान के खेत तो उसको भी आप लोग टिक कर सकते हैं। अब दोनों तो एक साथ देगा नहीं कोई, या तो धान का खेत देगा ऑप्शन में, नहीं तो गाय भैंस का गोबर देगा, तो उसको आप लोग को टिक कर देना है। तो मीथेन गैस ज़्यादातर धान के खेत और गाय भैंस के गोबरों से निकलता है। तो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है सवाल नंबर 62 कि अमेरिका के साबिक़ नायब सदर कौन थे? तो वो थे एलगोरे। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 63, तिरसठ नंबर सवाल है कि बाल व ज्ञान कांग्रेस, देखिए यहाँ पर भी ज्ञान गलत लिखा गया है, ज्ञान ऐसे लिखा जाना चाहिए, ज्ञान, ठीक। बाल व ज्ञान कांग्रेस के क्या मौज़ूआत थे, क्या टॉपिक्स थे, मतलब ये बाल व ज्ञान कांग्रेस क्यों स्थापित किया गया था? तो इसका दो ही टॉपिक था, पॉल्यूशन और ग्लोबल वार्मिंग, दो ही मुद्दा था जिसके ऊपर बाल बाल व ज्ञान कांग्रेस कॉन्फ्रेंस स्थापित किया गया था। ठीक, तो पॉल्यूशन और ग्लोबल वार्मिंग ये दोनों याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि ये बहुत ही लंबा है कि बाल व ज्ञान कांग्रेस के पाँच दिनों के कॉन्फ्रेंस में कितने तलबा व तलबात को शिरकत करने का मौका दिया गया था? तो पाँच सौ छप्पन तलबा और तलबात को शिरकत करने का मौका दिया गया था। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 65 कि बाल व ज्ञान कांग्रेस में कितने असातिज़ा हिस्सा लिए थे? तो एक हज़ार एक सौ पैंसठ असातिज़ा यानी कि टीचर जो है ना हिस्सा लिए थे, और स्टूडेंट यानी कि छात्र और छात्रा पाँच सौ छप्पन, ये याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 66 कि सर सैयद के वालिद का नाम क्या था? ये वीवीआई है। देखिए मैं डायरेक्ट आप लोग को बता दे रही हूँ ये क्या है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा चुका है। सर सैयद के वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम था मीर मुतक्की। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 67 कि सर सैयद का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है? सर सैयद का कौन सा निबंध, कौन सा मजमून आप लोगों के सिलेबस में है जो कि आप लोग को पढ़ना है? तो उसका नाम है रेया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 68, अड़सठ नंबर सवाल है कि कमर जहाँ का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? कमर जहाँ का कौन सा कहानी आप लोग के सिलेबस में है जिसको आप लोग को पढ़ना है? तो वो है कटी हुई शाख। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 69 कि सर सैयद अहमद ख़ां की पैदाइश कब हुई? तो उनकी पैदाइश हुई थी 1817 ईस्वी को। तो ये भी आप लोग का क्वेश्चन वीवीआई है, ये भी कितना बार पूछा जा चुका है, तो this is very important for you, अभी के अभी आप लोग याद कर लीजिए। ठीक, आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 70 कि सर सैयद के वालिदा का नाम क्या था? ये भी वीवीआई है।
ठीक है, देखिए जो जो वी वी आई है ना उसको मैं आप लोगों को बताते चल रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सर सैयद के वालिदा यानी कि माँ का नाम था अजीज़ुन्निसा बेगम। सवाल नंबर 71 कि सर सैयद ने अलीगढ़ में कौन सा अदारा कायम किया? तो मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है ना स्थापित किए थे सर सैयद अहमद खान। तो जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को मुस्लिम यूनिवर्सिटी दिखाई दे उसको आप लोगों को टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 72 कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी कब कायम किया गया? तो 1878 में कायम किया गया था। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का पुराना नाम क्या है? तो मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज। ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का पुराना, मतलब शुरुआत में यही नाम रखा गया था मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, और बाद में बहुत ज़्यादा फेमस हो गया ये कॉलेज, तो इसका नाम क्या रख दिया गया? अलीगढ़ मुस्लिम, मतलब आगे चलकर ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम से मशहूर हो गया। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 74, चौहत्तर नंबर सवाल है कि असारुल सनादीद किस किसकी तसनीफ़ है? तो सर सैयद अहमद खां की तसनीफ़ है, ये भी वी वी आई है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, सर सैयद अहमद खां को सर का खिताब कब मिला था? तो 1878 में ही मिला था। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 76 कि इंग्लिस्तान से वापस आकर सर सैयद ने कौन सा रिसाला जारी किया, कौन सा पत्रिका जारी किए थे? तो उसका नाम था तहज़ीबुल अखलाक। तो जिस भी ऑप्शन में आप लोग को दिखाई दे ये तहज़ीब तहज़ीबुल अखलाक, तो वो आप वो ऑप्शन हो जाएगा आप लोगों का सही ऑप्शन, उसको आप लोग को टिक करके चले आना है। सवाल नंबर 77 है कि अदब की पहचान के मज़मून निगार कौन है? ये जो अदब की पहचान है ये एक मज़मून है, निबंध है, तो इस मज़मून के मज़मून निगार कौन है, लिखने वाले कौन है? तो वह है डॉक्टर अब्दुल मुग़नी। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 78 कि अट्ठारह सौ बासठ में सर सैयद ने गाज़ीपुर में कौन सी सोसाइटी बनाई? तो उसका नाम था साइंस साइंटिफिक सोसाइटी। ठीक, आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 79 की अदब की पहचान किस तरह का मज़मून है? तो ये एक तनकीदी मज़मून है। लास्ट सवाल, सवाल नंबर एट ज़ीरो एटी, अस्सी नंबर सवाल है कि अब्दुल मुग़नी कब पैदा हुए थे? तो वो 1934 में पैदा हुए थे। तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब।
तो ये था भूचाल सीरीज़ का पार्ट थ्री, जिसमें हम लोग सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने में मजा आया, और जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए और चारों तरफ शेयर कर देना है आप लोग को, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा आप लोग के जितने भी रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर मार दीजिए फटाफट। और उसके बाद से अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।